नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज की VIDEO LECTURE में हम स्टडी करने वाले हैं बहुत सारे स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली दवा के बारे में, कि जिसका नाम है Berberis Aquifolium Gel. तो ये जो मेडिकेशन है वो बहुत सारे स्किन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स, जैसे कि जो डार्क सर्कल, मतलब कि आंखों के नीचे जो ब्लैकनेस हो जाती है कि जिसको हम डार्क सर्कल कहते हैं, तो उसके इलाज में हम यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो पिंपल्स के दाग होते हैं या फिर चेहरे पे काले धब्बे पड़े हुए हैं, तो वो धब्बों को दूर करने के लिए यूज़ किया जाता है। या फिर आपकी स्किन जो है वो डार्क हो रही है, फिर स्किन के ऊपर ब्लोचिस बन रहे हैं और Dry eczema है, पिंपल्स वगैरह है, Acne scar वगैरह है, तो बहुत सारे ऐसे स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए ये दवाई जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में और सीखते हैं कि किस तरह से ये दवाई अपना काम करती है, कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं और उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या हो सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और समझते हैं Berberis Aquifolium Gel के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं Berberis Aquifolium Gel के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जो बहुत सारे स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और उसके बारे में मैं बताऊँ आपको कि उसका जो कंटेंट है वो है Berberis Aquifolium करके उसके अंदर कंटेंट है। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो SBL private limited जो उसके मैन्युफैक्चर है। और ये कंपनी के बारे में मैं बता दूं कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो दिल्ली में है और ये एक होम्योपैथिक कंपनी है कि जो बहुत सारे होम्योपैथी मेडिसिन जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। तो जो Berberis Aquifolium Gel है उसका हम मेडिसिन टाइप देखें तो वो भी एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। तो मैन्युफैक्चर के मैं यहाँ, यहाँ पे आपको डिटेल में बता दूं कि ये जो मेडिकेशंस के जो मैन्युफैक्चरिंग और ये जो कहाँ पे बनी हुई है, तो जयपुर के प्लांट में ये जो मेडिकेशंस जो है वो मैन्युफैक्चर हुई है। और यहाँ पे एसबीएल का आप देख सकते हैं कि जो हेड ऑफिस जो है वो दिल्ली में है। और ये एक होम्योपैथिक मेडिकेशन है कि जो खासकर 25 ग्राम की स्ट्रेंथ में जो है वो अवेलेबल होती है। और ये खासकर जो Acne का जो प्रॉब्लम होता है, ब्लोचिस जो होते हैं स्किन के ऊपर, पिंपल्स वगैरह का जो प्रॉब्लम्स होता है उसको ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि जो बहुत सारे स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ये ठीक करता है, जैसे कि किसी को Acne का प्रॉब्लम हुआ है, पिंपल्स होते हैं, dark circle, dark spot, dry eczema, acne scars वगैरह को ठीक करता है। तो अब डायग्रामेटिकली हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देखो जो पिंपल्स होने के बाद जो उसके दाग हो जाते हैं कि यहाँ पे आप देखो ये चेहरे के ऊपर के पिंपल्स हो गए हैं और वो ख़त्म भी हो गए, ड्राई भी हो गए, बट उसके बाद क्या होता है कि आपके चेहरे के ऊपर उसके दाग पड़ जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिस तरह से काले धब्बे या फिर ब्लैक स्पॉट्स जो बन जाते हैं आपकी स्किन के ऊपर पिंपल्स के कारण। उसके अलावा आप देखो तो इस तरह से ये जो पिंपल्स के ये दाग बने हुए हैं तो इसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जा सकती है। फिर जो डार्क सर्कल, स्पेशली आप यहाँ पे देखो कि आंखों के नीचे इस तरह से डार्क सर्कल्स बन जाते हैं, तो उसको भी ठीक करने के लिए आप ये जेल जो है वो लगा सकते हैं वहाँ पे। फिर जो डार्क स्किन हो जाती है कई बार कि ये वाला पोर्शन आप देखो तो ये वाली साइड आपको देखने को लगेगी कि ये पोर्शन जो है वो काफ़ी डार्क हो चुका है। तो जब इस तरह से स्किन जो है वो डार्क हो जाती है, हाइपर पिगमेंटेशन होने लगता है, तो उसको नॉर्मल करने के लिए, स्किन को ब्राइट करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर जो ब्लोचिस होते हैं स्किन के ऊपर, ये वाली कंडीशन आप देखो कि जो इतना पोर्शन आपको जो है वो रेडनेस जैसा देखने को मिलेगा वहाँ पे, जैसे कोई स्किन रिलेटेड इन्फेक्शन हुआ है तो इसको हम ब्लोचिस कहते हैं। तो ब्लोचिस को ठीक करने के लिए भी ये दवाई जो है वो आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फिर जो Dry eczema या फिर जो सोराइसिस की जो कंडीशन हम कहते हैं कि आप देखो इस तरह से स्किन के ऊपर कंडीशंस डेवलप होती है, तो उसको भी ये Berberis Aquifolium Gel जो है वो ठीक कर सकता है। फिर जो पिंपल्स बन जाते हैं या फिर पिंपल्स ख़त्म हो जाने के बाद इस तरह से Acne scars हो जाते हैं, इस तरह से स्किन जो है वो आपकी हो जाती है, तो उसको भी ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। फिर कई बार आपने देखा हो कि जो एक बाल तोड़ जैसा हो जाता है कि आपकी जो स्किन के ऊपर इरप्शंस होता है और वहाँ पे पस फॉर्मेशन होता है, और ये समझो कि बहुत ज़्यादा हो रहा है पूरे चेहरे पे या फिर चेहरे के अलावा शरीर के दूसरे भाग पे भी ऐसा हो रहा है कि समझो कि पीठ पे आपको हो रहा है, छाती के ऊपर हो रहा है, लेग्स के आसपास हो रहा है, मतलब कि शरीर के किसी भी भाग पे इस तरह से Skin eruptions हो रही है और वहाँ पे पस भर रहा है, तो वहाँ पे भी आप ये Berberis Aquifolium Gel जो है वो लगा सकते हैं। तो अब उसके कंटेंट की हम बात करें तो उसका कंटेंट क्या है, तो Berberis Aquifolium जो है वो टेन परसेंट प्रेजेंट होता है ये जेल के अंदर। साथों साथ इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड किए गए हैं जैसे कि सैंडलवुड और उसके अंदर ऐड किया गया है, मतलब कि जिसको हम चंदन कहते हैं, और टर्मरिक यानी कि हल्दी भी इसके अंदर जो है वो प्रेजेंट है। और साथ ही साथ जेल बेस होता है, ट्रांसपेरेंट जेल बेस होता है कि जो हल्का सा पीला रंग जो है आपको देता है, because उसके अंदर जो हल्दी के जो एक्सट्रैक्ट है, टर्मरिक के जो एक्सट्रैक्ट है कि जो एक साथ ही साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी प्रोवाइड करते हैं, तो वो भी उसके अंदर जो है वो ऐड किया गया है। अब बात करो कि यहाँ पे उसके प्राइस, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब ये वीडियो बनाया गया है उस टाइम जो उसके प्राइस है वो सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास जो है वो आप यहाँ पे लेबल के ऊपर जो है वो देख सकते हैं। तो अब उसको लगाना कैसे या फिर किस तरह से यूज़ करना है, तो आप जो है वो देख रहे हैं कि आपको चेहरा पहले अच्छे से जो है वो क्लीन कर लेना है, कि पानी से आप अच्छे से चेहरे को क्लीन कर देते हैं, आपके हाथ को क्लीन कर लेते हैं, और उसके बाद ये जेल जो है आपके चेहरे के ऊपर जो है वो अप्लाई करनी है। और जो राउंड राउंड करके कि अच्छे से इस तरह से आप एक सर्कुलर मोशंस में जो है वो आपको अच्छे से ये जेल को जो है वो लग, लगानी है और रब करते रहना है कि जिससे जेल जो है वो अच्छे से आपके स्किन के अंदर जो है वो पेनेट्रेट हो जाती है। और इस तरह से आप दिन में दो या तीन बार जो है वो जेल को जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। पर ध्यान ये रखना है कि आपको रबिंग करना है अच्छे से सर्कुलर डायरेक्शन के अंदर और अच्छे से हाथ को भी वॉश करना है, क्लीन कर देनी है अपने हाथ को, और साथों साथ जो चेहरे का जो एरिया है उसको भी, या फिर आप जहाँ पे भी ये क्रीम लगा रहे हैं वो एरिया को क्लीन करने के बाद ही ये मेडिकेशन को जो है वो लगानी चाहिए। और ये जो है आप दिन में दो या तीन बार जो है वो लगा सकते हैं। अब बात करते हैं ये मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट्स तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, पर समझो कि किसी को एलर्जी है, Berberis Aquifolium की किसी को एलर्जी है, किसी को सैंडलवुड की एलर्जी है, या फिर किसी को टर्मरिक की एलर्जी है, तो वो जो है वो स्किन इरिटेशन या फिर जलन जैसा फील कर सकते हैं। वरना नॉर्मल केसेस के अंदर कि जिसको एलर्जी नहीं है ये सब इंग्रेडिएंट्स की, तो उनको कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होता ये मेडिकेशन को यूज़ करने के बाद, because ये होम्योपैथिक मेडिकेशन है, नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर ऐड किए गए हैं, जिसके कारण ये कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं करती। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो ऐसे ही सीखे बहुत सारी दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में। Good luck and all the best.